हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके चैनल SRS Learning में। बेटा ये हमारी मैथमेटिक्स की वर्कशीट है और ये कौन सी क्लास की है? फ़ोर्थ क्लास की हमारी जो है मैथमेटिक्स की, मैथ्स की वर्कशीट है। वर्कशीट का जो नंबर है बेटा वो है 132 और जो हमारा डेट है वो है 15 दिसंबर 2020। इसमें क्या है, आज हम जो हम समझेंगे वो है estimate volume of different liquids के डिफरेंट जो लिक्विड्स होते हैं उसकी वॉल्यूम को क्या है हम एस्टिमेट करेंगे। क्या है तेल की, की मिल, क्या है तेल की मिल, क्या हम समझते हैं कि रजत कि दिल्ली में एक तेल की मिल है, जो जो ये है ये क्या है रजत है, इसकी दिल्ली में क्या है एक तेल की मिल है। यहाँ पर विभिन्न प्रकार के तेल जैसे सरसों का तेल, तिल का तेल, बादाम का तेल आदि निकला निकाला जाता है। दूर दूर से लोग रजत की तेल मिल से खरीदने आते हैं क्योंकि वह अच्छे बीजों का प्रयोग करता है। क्यों? क्योंकि वो क्या अच्छे बीजों का प्रयोग करता है, इसलिए लोग क्या है दूर दूर से उसका तेल जो वो निकालता है वो लेने आते हैं। एक दिन सुबह उसे अपनी दुकान पर एक लीटर और आधा लीटर मापने के जार नहीं मिले। ठीक है, तो क्या एक दिन उसको मिला ही नहीं कि कहाँ रखा है उसने। उसे केवल दो लीटर और ढाई ढाई सौ मिलीलीटर के दुकान के जार दुकान में मिले। फिर भी उसने आसानी से ग्राहकों को अलग अलग मात्रा में तेल दे दिया। मतलब उसको भी जो मिले उस, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ा, उसने क्या है इन्हीं से क्या है तोला और इन दे दिया। अब हमें पता होना चाहिए कि जो हमारा एक लीटर है वो क्या है थाउजेंड मिलीलीटर के बराबर होता है। तो अब हम क्या करेंगे, क्वेश्चन करेंगे हम कि रजत ने नीचे दी गई तेल की मात्रा को किस प्रकार दो लीटर और ढाई सौ मिलीलीटर के जार से मापा होगा। सोचिए और कॉपी में लिखिए। आपके लिए एक उदाहरण क्या है हमें दे रखा है। हमारा क्या है एक लीटर को उसने कैसे मापा। अब उसके पास क्या है दो लीटर का जार है और ढाई सौ मिलीलीटर का जार जार है। बच्चों हम यहाँ पे इसको हम एल और यहाँ पे हम एम एल यूज़ करेंगे क्योंकि इतना स्पेस नहीं है कि हम लिखें, इसलिए हम क्या है यहाँ पे हम लीटर को एल में और मिलीलीटर को हम एम एल लिखेंगे। ठीक है बच्चों, अब एक इसमें दो लीटर का तो एक लीटर है, दो लीटर का दो लीटर तो काम ही नहीं पड़ेगा, तो ये क्या ढाई ढाई सौ के चार बार मापेगा तो उसका एक लीटर बन जाएगा। ढाई सौ ढाई सौ ढाई सौ चार बार मापा तो उसका क्या बन गया, उसका एक लीटर बन गया। ऐसे ही अब हम करते हैं कि तीन लीटर है, तीन लीटर को कैसे करेगा, पहले तो दो लीटर का लेगा, दो लीटर क्योंकि दो लीटर लीटर का एक जार है, फिर प्लस फिर ढाई सौ का ढाई सौ एम एल, ठीक है, फिर ढाई सौ एम एल, फिर ढाई सौ एम एल और फिर प्लस ढाई सौ एम एल। तो ऐसे उसके कितने तीन सौ जो तीन सौ लीटर है उसका हो गया। तो बच्चों ये आप प्लीज़ मेरे साथ साथ करना क्योंकि स्पेस का मैं एक एक करती रहूँगी मैं और उसको रब करती रहूँगी। ठीक है, ये हमारा हो गया। अब हमारा है चार लीटर वाला। चार लीटर वाला बहुत आसान है। चार लीटर वाला क्या दो एम एल सॉरी दो लीटर प्लस दो लीटर कितने हो गए चार लीटर, ये आराम से हो गया हमारा। अब है हमारा ये वाला कि एक लीटर और आधा लीटर वो कैसे करेगा, कैसे नापेगा वो देखो।
ढाई सौ एम एल, फिर ढाई सौ एम एल, कितने हो गए, फिर ढाई सौ एम एल प्लस फिर ढाई सौ एम एल, ये कितने हो गए उसके हो गए एक लीटर। अब आधा लीटर और करना है उसको, फिर ढाई सौ एम एल प्लस फिर ढाई सौ एम एल, मतलब उसको क्या है पाँच छः बार क्या है उसको ऐसे करना पड़ेगा, तब उसका क्या है एक लीटर और ढाई आधा लीटर होगा। एक दो तीन चार पाँच छः बार हमें लिखना पड़ेगा। अब हमारा क्या है दो लीटर और आधा लीटर, तो दो लीटर ऐसा हो गया और आधा लीटर के लिए क्या करेगा वो ढाई सौ एम एल प्लस ढाई सौ एम एल, तो उसके कितने बन गए बच्चे, दो लीटर और आधा लीटर, ठीक है, ढाई लीटर बन गए उसके। अब उसका क्या है तीन लीटर और आधा लीटर उसको बनाना है। अब हम इसको बनाते हैं, इसको हम यहाँ पे लिख देंगे क्योंकि जगह कम है, ठीक है। ये कैसे बनेगा ये देखो, दो लीटर तो हो गया। अब हमें क्या है डेढ़ लीटर हमें, अच्छा यहाँ पे चार लिखा है, तो अब हम, हमें क्या करना है, हमें ठीक है प्लस में ये उसका क्या है तीन लीटर बन गया। अब उसको आधा ढाई सौ ग्राम और चाहिए तो हो गया ढाई सौ एम, सॉरी ढाई सौ एम एल और चाहिए। अब उसके पूरा हो गया कि तीन लीटर और वन अपॉन फोर्थ लीटर उसका हो गया, ठीक है। तो हम बच्चों आपको भी ऐसे ही करना है, यहाँ से आप ये उतार लें तो ये हमारा क्या है ये पूरा हो गया, ठीक है। अब हम चलते हैं आगे कि आपके घर में इस्तेमाल होने वाली बाल्टी में लगभग कितने लीटर पानी आता है। एक लीटर की बोतल की मदद से पता कीजिए और कॉपी में लिखें। क्या है आपको पता है कि एक लीटर की बोतल में एक लीटर पानी आएगा, तो उस लीटर उस एक बोतल जो एक लीटर की आपकी बोतल है उसको आप भरते रहिए और अपनी बाल्टी में डालते जाइए, तो फिर पता करिए कि आपकी जो बाल्टी है उसमें कितना पानी आया है। तो जैसे मैंने ये करके देखा मैंने, तो जो मेरी बाल्टी थी वो मेरी उसमें क्या मेरी जो बाल्टी में है क्या है पंद्रह जो है लीटर पानी आया, ठीक है। तो मेरी जो बाल्टी है उसमें कितना पानी आया, पंद्रह लीटर जो है पानी मेरे में आया। तो ऐसे ही ज़रूरी नहीं आपके में भी पंद्रह लीटर आए, क्योंकि हर किसी घर जो बाल्टी का साइज़ होता है वो बच्चे अलग होता है, इसलिए ही इन्होंने जो हमें मेज़र करने के लिए दिया है कि एक लीटर की बोतल आप ले लें कोई, फिर उसको नाप नाप के डालते जाइए। पहले आपने एक बोतल भरी डाल दिया, फिर बोतल भरी डाल दिया, तो उस हिसाब से आप लगाएंगे तब आपको पता लगेगा, क्योंकि हर किसी के घर जो बाल्टी का जो साइज़ होता है बच्चे वो अलग होता है, ठीक है। अब हमारा ये हो गया। अब है क्या आप बता सकते हैं कि एक दिन में आप कितना पानी इस्तेमाल करते होंगे? बीस लीटर से कम, बीस लीटर से ज़्यादा या पचास लीटर से ज़्यादा। अब क्या है, हम जैसे हमारा जितनी फैमिली पर डिपेंड करता है कितनी है, तो हमारा क्या है बीस लीटर से पचास लीटर के जो बीच में ही क्या है यूज़ होता होगा, बल्कि बीच में मतलब हो सकता है इससे भी कम होता हो, ठीक है। तो हमारा क्या है ये, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि आपकी फैमिली में मेंबर कितने हैं, अगर ज़्यादा है तो उसी हिसाब से आपको लगाना पड़ेगा। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बच्चों क्या आप जानते हैं कि एक टपकते हुए नल से एक घंटे में लगभग एक लीटर पानी बर्बाद होता है। मतलब अगर क्या है एक घंटा आपका जो नल टपका उससे क्या एक लीटर पानी बर्बाद हुआ। सोचिए अगर एक दिन में इस टपकते हुए नल से कितना पानी बर्बाद हुआ, अगर हमारा हमारे पूरे एक दिन में कितने घंटे होते हैं, चौबीस, ठीक है, तो कितना लीटर पानी खराब होगा हमारा, चौदह लीटर, चौबीस लीटर। क्यों? क्योंकि एक घंटे में कितना लीटर खराब हो रहा है, एक, तो चौबीस घंटे में कितना होगा, चौबीस लीटर। और एक साल में अगर हमारे से एक साल में पूछ रखा है तो हम क्या करेंगे, इसको हम चौबीस को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, हम तीन सौ पैंसठ दिन से, क्योंकि हमें तीन सौ पैंसठ दिन का निकालना है, क्योंकि एक दिन में कितना ख़राब हो रहा है, चौबीस लीटर, तो तीन सौ पैंसठ दिन में कितना होगा, हमने आपके लिए मल्टीप्लाई करके रखी है, तो कितना आएगा हमारा आंसर जो आएगा हमारा, जब मल्टी करने मल्टीप्लाई करने पर हमारा आएगा आठ सेवन सिक्स ज़ीरो लीटर। इतना पानी देखो आप कितना पानी क्या आठ हज़ार सात सौ साठ लीटर जो है पानी जो है वेस्ट करते हैं हम पूरे साल में, ठीक है। और क्वेश्चन आपका ये भी है कि आप पानी बचाने तथा पानी की बर्बादी रोकने के लिए क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। ये बच्चों हमने आपके लिए लिख रखा है, देखो ये रहा कि नल को खुला ना छोड़ें, कि अगर कहीं आपका जो नल खुला हुआ है तो उसको खुला ना छोड़े, बंद कर दें। नल को खुला ना छोड़े, आप इसके बाद लिख सकते हैं कि बंद कर दें, बंद कर दें, ठीक है। फिर है नहाने के लिए शावर की जगह आप बाल्टी का उपयोग करें, उससे क्या है आपका बहुत पानी बच सकता है। और जहाँ कहीं भी नल लीक करे उसे तुरंत ठीक करवाएं। तो ये हमने तीन आपके लिए उपाय लिखे हैं। और भी हो सकता है कि जब जैसे आप पोंछा लगाते हैं वहाँ पे आप, आप जो फर्श पे पोंछा लगाने के लिए बाल्टी से लगाएं, ऐसे ही पानी मत फेंकें। और जो गमलों में आप वो पानी डाल सकते हैं जो आप क्या पोंछे लगाने में यूज़ करते हैं। तो ऐसा क्या है आपका जो पानी होगा मुझे बहुत हद तक क्या है हम उसको बचा सकते हैं। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है कि जल है तो कल है। यदि आप प्रतिदिन एक लीटर पानी बचाते हैं, अगर आप क्या है एक, एक दिन में एक लीटर पानी बचा रहे हैं तो आप एक महीने में कितना पानी बचा पाएंगे सोचिए। तो आपका अगर आप एक दिन में आप एक दिन में आप एक दिन में आप क्या है एक लीटर पानी बचा रहे हैं, ठीक है, तो आप आ, पूरे महीने में कितने महीने महीना कितने का होता है, तीस का भी होता है, इकतीस का भी होता है, लेकिन हम तीस को लेके चलते हैं क्योंकि मोस्टली तीस दिन होते हैं, तो हम क्या है तीस लीटर पानी क्या है हम बचा पाएंगे, कितने, तीस लीटर, ठीक है। अब उन्होंने पूछा है कि यदि आप कक्षा के सभी छात्र एक लीटर पानी बचाते हैं तो एक महीने में कितना पानी बचा सकते हैं, ठीक है। तो क्या है, तो हम तीस एक बच्चा कितना बचा सकता है एक महीने में? क्या है, यदि आपकी कक्षा में सभी छात्र एक लीटर पानी बचाते हैं तो एक महीने में कितना पानी बचा सकते हैं आप सब? एक महीने में एक बच्चे ने बचाया तीस लीटर और आपकी क्लास में क्या है, अगर आपकी क्लास में चालीस बच्चे हैं तो कितना बचेगा? आप मल्टीप्लाई कर दो इसको, बारह सौ लीटर क्या है आपका जो है पानी बचेगा। कैसे? तीन को मल्टीप्लाई किया आपने बारह से, तीन से तो बारह और दो जीरो, कितने बचेंगे आपका? बारह सौ लीटर क्या है पानी आप बचा सकते हैं। ठीक है बच्चों, और क्या है बच्चों से चर्चा करें कि शहरों में भूमिगत जल के कम होने के क्या क्या कारण है। भूमिगत जो हमारा भूमिगत जल होता है वो क्या हमारा जो स्तर हो रहा है उसका बहुत नीचे जा रहा है। क्यों? क्योंकि आजकल लोग क्या है बोरिंग लगा देते हैं और बोरिंग लगाने से क्या होता है वो धै धुना दो धै धुना दो पानी को वेस्ट करते हैं। वो क्या है फर्श को आप सुबह कहीं जाएंगे देखना कि पूरी की पूरी सड़कें जो हैं गीली हुई रहती हैं। इससे क्या है आपका पानी का बहुत वेस्ट हो रहा है और हमारा भूमिगत जल जो वो है बहुत वेस्ट हो रहा है। इसके लिए उपाय क्या हो सकते हैं? आपको जैसे पहले बताया पानी का बचत करें। और क्या है जो हमारा जो रेनी वाटर होता है उस हम क्या है एक जगह ऐसी बनाएं हम वहाँ पे कच्चा टाइप जो उससे क्या वो पानी जो मिट्टी सोख ले और हमारा जो पानी का स्तर है फिर से स्तर है वो फिर से भर जाए। ठीक है बच्चों, तो ये आज की बच्चे आपकी फ़ोर्थ क्लास की बेटा मैथ्स की वर्कशीट है। मुझे पूरी उम्मीद है आपको पसंद आई होगी, तो लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। और बच्चे अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, साथ में अपने दोस्तों से भी कहिए। और बच्चों हमारी जो SRS Learning है बेटा केजी क्लास से नाइन्थ क्लास की वर्कशीट अवेलेबल करता है आपको एक दिन पहले, आप इसको ध्यान रखिए। और बच्चे इसकी जो हम केजी से केजी जो हम क्या है इसकी जो प्लेलिस्ट में हम जो है वर्कशीट डाल देते हैं, तो बच्चों आपको अगर नहीं मिलती है तो आप प्लेलिस्ट में प्लीज़ जाके देख सकते हैं, आपको अवेलेबल वहाँ पे मिलेगी। ठीक है बच्चों, अब मिलते हैं आगे की वर्कशीट के साथ। हमेशा खुश रहिए बच्चे, कोविड नाइन्टीन से बच के रहिए क्योंकि बहुत खतरनाक है। कहीं जाएं तो मास्क लगा के जाएं, दो गज दूरी का ध्यान रखें और, और क्या कर सकते हैं आप अपने हाथों को पानी व साबुन से नियमित रूप से धोएं। ठीक है बच्चों, बाय, मिलते हैं आगे की वर्कशीट के साथ।